तो बच्चों फाइनली एनटीए ने आज JEE Mains का रिड्यूस syllabus और साथ में एप्लीकेशन फॉर्म्स को रिलीज कर दिया है। एप्लीकेशन फॉर्म को भरने की जो लास्ट डेट है वो थर्टीएथ नवंबर है। हाँ, एक चीज मैं आपसे जरूर बोलना चाहूंगा कि एप्लीकेशन फॉर्म भरने में जल्दबाजी मत करिएगा, आराम से बेटा टेक your time और आराम से भरिएगा, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मैं हर साल देखता हूं कि कभी वो अपने नाम की स्पेलिंग गलत लिख देते हैं, कभी वो लोग अपनी डेट ऑफ बर्थ गलत लिख देते हैं या फिर कोई और डिटेल्स गलत लिख देते हैं। तो बच्चों आज इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं क्या JEE Mains का पेपर और ज्यादा टफ होने वाला है, क्या क्या 99 परसेंटाइल स्कोर करने का जो स्कोर है, जो मार्क्स है, क्या वो और ऊपर जाने वाले हैं कि वो नीचे जाने वाले हैं। तो बच्चों ये सब डिस्कस करने से पहले मैं आपसे डिस्कस करना चाहूंगा कि अब आपकी क्या strategy होनी चाहिए, अब आपको क्या चीज अपने दिमाग में ध्यान रख के पढ़ाई करनी है जिससे कि आप अपना रिमेनिंग टाइम बेस्ट तरीके से यूटिलाइज कर सकें और इस रिमेनिंग टाइम में आप अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ सकें। तो बच्चों ये है थ्री पॉइंट strategy जो आपको बहुत ही ध्यान से, बहुत ही आराम से और बहुत ज्यादा फोकस वे में बेटा फॉलो करनी है। और वो strategy क्या है भाई? सबसे पहली चीज ये है कि अब आपको सारे के सारे पीवाईक्यू सॉल्व नहीं करने हैं, सिर्फ वही JEE Mains के पीवाईक्यू आपको सॉल्व करने हैं। पीवाईक्यू मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस आपको वही भैया सॉल्व करने हैं जो लेटेस्ट अपडेटेड रिड्यूस syllabus में है। मतलब कि आपको syllabus अपने दिमाग में रखना है, फिर आपको पीवाईक्यू करने हैं। अगर आप अपना फोकस वे में सिर्फ वही पीवाईक्यू करोगे, सिर्फ उसी पोर्शन का पीवाईक्यू करोगे जो अभी भी syllabus में है, तो आपका स्कोर बढ़ने के चांसेस बढ़ जाएंगे। दूसरा पॉइंट बच्चों ये है कि आपने ये तो गौर ही कर लिया, आपने ये ध्यान भी दिया होगा कि अभी भी JEE Mains का जो पैटर्न है वो चेंज नहीं हुआ है। पहले भी पहले भी 90 क्वेश्चंस आते थे, मतलब 30 क्वेश्चन ईच सब्जेक्ट आते थे, और अभी भी बेटा JEE Mains में 30 ही क्वेश्चन आने हैं, 30 क्वेश्चन ईच सब्जेक्ट, मतलब टोटल 90 क्वेश्चन आने हैं। मतलब पैटर्न में कोई भी चेंज नहीं है। जैसे पहले सिंगल चॉइस सवाल आते थे और अभी भी सिंगल चॉइस आएंगे, साथ में बेटा न्यूमेरिकल बेस्ड आएंगे, जिसमें से कि आपको 25 फिजिक्स में, 25 केमिस्ट्री में और 25 मैथ्स में करने होंगे। तो देखिए यार, पेपर पैटर्न चेंज नहीं हो रहा है, इसका मतलब यह है कि अगर आप JEE Mains के पहले अटेम्प्ट को टारगेट कर रहे हो, आप पहले अटेम्प्ट में ही 99 परसेंटाइल लाने का सपना एकदम देख चुके हो और एकदम जुनून से उसके लिए लगे हुए हो, तो बच्चों आपको बहुत नए टाइप के सवाल प्रैक्टिस करने की कोई जरूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ सिंगल चॉइस प्रैक्टिस करने हैं, सिर्फ और सिर्फ न्यूमेरिकल बेस्ड बेटा आपको प्रैक्टिस करने हैं। और हां, सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो मैंने पहले पॉइंट में डिस्कस किया कि भैया पीवाईक्यू वही करने हैं जो according to the latest syllabus है। अब बच्चों देखो, एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि आपको अभी से, आज से टी बराबर जीरो सेट करके अभी से बेटा आपको अपना एक शेड्यूल बनाना होगा। वो शेड्यूल ऐसा होना चाहिए जो आपका पूरा का पूरा syllabus फिफ्टींथ जैन तक कवर करा दे।
और अब तो 15 जैन तक जो भी syllabus बचा है, क्योंकि syllabus में अच्छा खासा रिडक्शन है, अच्छा खासा syllabus कम हुआ है, तो आपके पास बहुत ज्यादा टाइम है उस syllabus को करने का। तो बच्चों एक प्रॉपर strategy बना दीजिए, और ये strategy ऑलरेडी इस चैनल पे हम लोगों ने आपके साथ डिस्कस कर ली है, फिजिक्स की भी, केमिस्ट्री की भी, मैथ्स की भी। अब उस strategy को बना के अब वो सारे चैप्टर्स उस strategy में बेटा कवर कर लीजिए, जिसमें कि आपका पूरा का पूरा syllabus 15 जैन में कवर हो जाए। अब बात आती है क्या सर इस बार का जो JEE Mains का पेपर है वो टफ होने वाला है? तो बच्चों देखो, पेपर टफ नहीं होने वाला है। मेरा मानना यह है कि पेपर टफ नहीं होने वाला है, नहीं होने वाला है। और इसके पीछे कुछ रीजंस हैं। रीजंस क्या है? जैसे बेटा मैं मैथ्स की बात करूं, वेक्टर से एसटीपी मतलब स्केलर ट्रिपल प्रोडक्ट और वेक्टर ट्रिपल प्रोडक्ट जैसे बड़े-बड़े और ह्यूज टॉपिक्स हटा दिए गए हैं। बाइनोमियल थ्योरम से बाइनो बाइनोमियल जो कोफिशिएंट्स होते हैं उनको हटा दिया गया है, जिससे सवाल बहुत टफ आता था, बहुत सारा बच्चा नहीं कर पाता था। और साथ में भैया थ्री डी से तो प्लेन से ही हटा दिया गया है। तो ऐसे और भी एग्जाम्पल हैं, जैसे कि हम लोग टेंजेंट नॉर्मल की बात करें एओडी में, रोल्स थ्योरम की बात करें, एलएमवीटी की बात करें, जिससे कि टफ सवाल आते थे, जनरली बच्चे नहीं कर पाते थे, वो सारे के सारे टफ टॉपिक हटा, हटाए जा चुके हैं। हाँ, कैलकुलेशन बेस्ड सवाल आ सकते हैं जिसमें बहुत लेंदी कैलकुलेशंस हो, लेकिन परंतु जो टफ टॉपिक होते थे वो इससे हटा दिए गए हैं। इसका साफ मतलब यह है कि बच्चों कट ऑफ बढ़ने वाला है, और ये जो कट ऑफ बढ़ेगा ये सिर्फ 5 नंबर 10 नंबर नहीं बढ़ेगा, मिनिमम 30 और मैक्सिमम 40 नंबर से भैया कट ऑफ बढ़ेगा। जैसे पहले आपको 99 परसेंटाइल लाने के लिए, मतलब लास्ट ईयर तक 170 180 नंबर अगर आ जाता था, फॉर एग्जांपल 160 से 190 के बीच में आ जाता था, तो आप 99 परसेंटाइल स्कोर कर लेते थे। अब आपको कम से कम 200 या 210 नंबर टारगेट रखना होगा, जिसमें कि आपका इजीली 99 परसेंटाइल आ जाए। तो मतलब बच्चों अभी से आपको सतर्क रहना है। इस छोटे से वीडियो में से मैं आपको यही बताने आया था कि हां, पेपर का लेवल इजी होगा, कट ऑफ 99 परसेंटाइल के लिए बढ़ेगा। क्योंकि अब क्या होने वाला है, अब ये, ये होने वाला है क्योंकि, क्योंकि syllabus reduced हुआ है। अब देखना ज्यादा से ज्यादा बच्चे फर्स्ट अटेम्प्ट को टारगेट करेंगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो JEE Mains के लिए अपीयर होते हैं वो भी ज्यादा होंगे। जब ज्यादा स्टूडेंट्स अपीयर करेंगे, क्योंकि देखो यार उनका भी कॉन्फिडेंस बढ़ा है, क्योंकि जैसे syllabus कम हुआ है, जो बच्चे अभी हार मान चुके थे, जो सोच रहे थे ड्रॉप लेने का, उनके अंदर भी बेटा नई उम्मीद जागी है। अगर उनके अंदर नई उम्मीद जागी है, इसका मतलब यह है कि वो लोग भी अब JEE Mains का फॉर्म भरेंगे। मतलब नंबर ऑफ स्टूडेंट्स भी इंक्रीज होगा, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स इंक्रीज होगा, मतलब 99 परसेंटाइल लाने के लिए अब आपको ज्यादा नंबर लेके आना होगा। और हां, अगर आप अभी भी गेम में इन हो, आप 99 परसेंटाइल लाने का वादा करते हो, तो अभी आपको कमेंट करना होगा जुनून विद दिल। और हां, एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये जो मैंने आपको 3 पॉइंट strategy यहां पे डिस्कस करी है, ये अगर 3 पॉइंट strategy आप खुद से फॉलो कर लेते हो तो बच्चों बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। अगर आप नहीं कर पाते हो तो नीचे देखो बेटा लिख के आ रहा है हमारा क्रैश कोर्स है, जिसमें हम आपको अपडेटेड रिड्यूस syllabus के अनुसार तैयारी कराएंगे। हम उसमें बेटा फर्स्ट पर, फर्स्ट अटेम्प्ट में 99 परसेंटाइल ही टारगेट कर रहे हैं। हम टारगेट कर रहे हैं कि आपका फर्स्ट अटेम्प्ट में ही 99 परसेंटाइल बन जाए, आपका JEE Mains में सिलेक्शन हो जाए। तो इस वाले क्रैश कोर्स को ज्वाइन करके ये जो तीन पॉइंट यहां पे जो मैंने डिस्कस करे हैं, ये तीन के तीन पॉइंट आप उस बैच को डेडिकेशन के साथ फॉलो करके पूरे कर सकते हो। मिलते हैं बहुत ही जल्द किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय बाबा की, लव you all.